28 सितंबर को अनंत चतुर्दशी है, यानी कि गुरुवार के दिन अनंत चतुर्दशी है और गुरुवार का दिन भगवान गुरु को, बृहस्पति देव को समर्पित है, विष्णु भगवान को समर्पित है और जो अनंत चतुर्दशी है ये भी विष्णु भगवान को समर्पित है, माँ लक्ष्मी को समर्पित है। इस दिन पूजा मुहूर्त जो रहेगा और कब लग रही है कब नहीं लग रही है, आप जानकारी ले लें कि 27 सितंबर रात्रि को दस बजकर अट्ठारह मिनट से ये शुरू हो रही है और 28 सितंबर शाम को छः बजकर उनचास मिनट पर यह समाप्त हो रही है। और जो पूजा का मुहूर्त रहेगा वो 28 सितंबर को सुबह में सात बजे तक रहेगा, लेकिन आप दिन भर भी पूजा कर सकते हैं। इसके साथ ही भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की पूजा होती है, लेकिन अगर आप सत्यनारायण भगवान के रूप में जो विष्णु भगवान हैं उनकी पूजा करते हैं तो बहुत ही अत्यंत फलदायी होती है। एक बात और बताऊं कि इस दिन का एक छोटा सा भी काम किया हुआ तुरंत फलित होता है। अगर आप किसी परेशानी में पड़े हुए हैं और वो ऐसी परेशानी है, ऐसा कष्ट है आपका जिसका आपको कोई अंत दिखाई नहीं देता, जिसका आपको कोई सोल्यूशन दिखाई नहीं देता, तो ऐसे में आप इस दिन चौदह गांठ वाला एक सूती या रेशमी धागा अपने बाजू पर बांध सकते हैं। उस धागे को आपको हल्दी में गीला करना होता है और दूध में डुबोना होता है और फिर सूख जाने के बाद थोड़ा सा विष्णु भगवान के आगे समर्पित करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करते हुए अपने हाथ में अगर आप बांध लेते हैं उस मनोकामना पूर्ति के लिए जो आपको परेशान कर रही है, उस परेशानी से बाहर निकलने के लिए आप पुरुष जो हैं, पुरुष अपने दाएं बाजू में बांधें और महिलाएं अपने बाएं बाजू में बांधें। इसे बांधने से कहते हैं कि उस कष्ट से आपको तुरंत मुक्ति मिलती है। कुछ ही दिनों में आपको, यानी कि कोई लगभग चौदह पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको रिजल्ट दिखता है कि आपको उस कष्ट से मुक्ति मिलती है, उससे मुक्त होने का रास्ता दिखाई देने लगता है। ये तो है मेन उपाय इस अनंत चतुर्दशी का कि चौदह गांठ वाला धागा अपने कष्टों से मुक्ति के लिए सभी बांधते हैं। और आगे बता रही हूँ आपको कि जिन बच्चों के विवाह योग नहीं बन रहे हैं, जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है या जिन बच्चों का विवाह नहीं हो पा रहा है, गुरुवार का दिन है, विष्णु भगवान को समर्पित है। बच्चों के जन्म कुंडली में गुरु को स्ट्रोंग करने के लिए आप एक छोटा सा काम करें। चौदह लौंग वाला, जिस तरह से चौदह गांठ वाला धागा बांधा जाता है उसी तरह से चौदह लौंग वाला एक काम आप कर सकते हैं। काम बहुत आसान सा है, आप अपने घर में कर सकते हैं, अपने पूजा घर में कर सकते हैं। आपको उपाय बता रही हूँ, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। क्या करेंगे उस दिन, सुबह में थोड़ा जल्दी उठ के नहा धो लीजिए, क्योंकि कारण कि सुबह शुभ मुहूर्त जो है पूजा का वो जल्दी में है, जैसे कि सात बजे तक ही है। आप व्रत रख सकते हैं चाहे नहीं रख सकते हैं। वैसे अनंत चतुर्दशी का व्रत कहते हैं चौदह साल तक प्रभावित रहता है। आप अगर एक बार व्रत रख लेते हैं तो चौदह साल तक उसका असर रहता है और आपको सभी सुखों की प्राप्ति होती है, कोई परेशानी जीवन में नहीं आती। लेकिन आप व्रत नहीं रख सकते, जैसे माताएं अपने बच्चों के लिए उपाय कर रही हों और व्रत नहीं रख पा रही हों और बच्चे भी व्रत नहीं रख पा रहे हों, यानी कि अविवाहित लड़के लड़कियां, तो एक काम करें, सुबह में नहा धो के आप चौदह लौंग ले लीजिए। दो उपाय आपको चौदह लौंग के बताने वाली हूँ, जिसमें से आप चाहें तो दोनों उपाय कर लें और चाहें तो एक उपाय कर लीजिए। आपको तुरंत उसका असर दिखाई देगा, आपको तुरंत लाभ मिलेगा उसका। बच्चों के रिश्ते आएंगे, रिश्ते आने के साथ ही विवाह पक्का होगा। जो रिश्ते अब तक सिरे नहीं चढ़ रहे थे वो सिरे चढ़ेंगे, ऐसा काम होगा, क्योंकि ये दिन ही इतना विशेष है और साल के बाद आएगा ये दिन वापिस, और ये एक साल बाद ही वापिस आया है। तो क्या करें आप कि चौदह लौंग ले लीजिए सुबह में। अगर दोनों उपाय करने हो आपको तो फिर चौदह चौदह अट्ठाईस लौंग ले लीजिए। आप दोनों उपाय एक साथ भी कर सकते हैं और मैं तो कहूँगी आपको करने चाहिए। बहुत आसान से दोनों उपाय बताने वाली हूँ। बच्चों के आपको शीघ्र विवाह योग बनते दिखाई देंगे, शीघ्र बच्चों को विवाह तय होगा। क्या करें कि चौदह लौंग लेकर एक लड्डू आपको लेना होता है। लड्डू आप पहले दिन से मंगवा के रख लें, या तो यही लड्डू मोदक बूंदी वाला लड्डू जो होता है अपने आम ही मिल जाता है दुकानों पर, वो एक लड्डू चाहिए। उस लड्डू में आप चौदह लौंग गड़ा लीजिए, यानी कि लड्डू पर चारों तरफ आप थोड़ी थोड़ी दूरी पर चौदह के चौदह लौंग आप गाड़ लीजिए। गाड़ने के बाद उसे विष्णु भगवान को भोग लगाएं। विष्णु भगवान को भोग लगाने के बाद आप अपनी मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करें जितना यथाशक्ति कर सकते हो, और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहें तो वो भी ज़रूर कर सकते हैं। जितना आप करेंगे, विष्णु भगवान का स्मरण करेंगे, ध्यान करेंगे, मन लगा के विनती प्रार्थना करेंगे, उतना ही बच्चों की जन्म कुंडली में गुरु स्ट्रांग होंगे और बच्चों के तुरंत विवाह योग बनेंगे। फिर ले जाके इसे किसी भी पेड़ में, किसी भी पेड़ में इस लड्डू को आप छोड़ आएँ। कीड़े मकोड़े खा लेंगे वहाँ पर, भगवान का भोग लगाया हुआ ये आपको घर में इस लड्डू को प्रयोग में नहीं लेना है। यहाँ बच्चों का कोई रोल नहीं है, माँ कर सकती है इस उपाय को, बच्चे खुद भी कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा उपाय जो दूसरा है उसे भी आप कर सकते हैं। एक मिट्टी का कलश होना चाहिए वैसे तो देखिए, लेकिन अगर कलश घर में नहीं होता, मुझे मालूम है मिट्टी के कलश नहीं मिलते, घरों में नहीं होते, तो मिट्टी का दीपक ले लीजिएगा। एक छोटा सा मिट्टी का दीपक लेकर एक कपूर की टिकिया रखिएगा और चौदह लौंग रखिएगा, विष्णु भगवान के सामने बैठिएगा। अगर दोनों उपाय करना चाहते हैं तो उसको करने के बाद, लड्डू वाले उपाय के बाद इस उपाय को कर लीजिएगा। अब उस जो दीपक है आपका मिट्टी का, उसमें आपको चौदह लौंग और एक कपूर की टिकिया रखकर विष्णु भगवान के आगे जला देना है, यानी कि प्रज्वलित कर देना है। और उसके बाद से उसको दीपक को उठा के किसी प्लेट वगैरह में, गर्म होगा ना दीपक, उसको उठा के और पूरे घर में घुमा दीजिएगा। पूरे घर में घुमाने के बाद ला के विष्णु भगवान के आगे सामने फिर से रखें। अब जब ये दीपक की जो प्रज्वलित किया है आपने, ये जब ठंडा हो जाए तो उसके बाद से इसे ले जाके आपको पानी में प्रवाहित करना है। उसे लड्डू को पेड़ के नीचे रखना है, लेकिन इसे पानी में प्रवाहित करना है। अब आप कहेंगे पानी की व्यवस्था पास में नहीं है, तो आप एक काम करिएगा, कोई थोड़ा सा बड़ा चौड़ा बाल्टी या कोई बड़ा टब लेके पानी लेके उसमें इस दीपक को डुबो दीजिएगा और उस पानी को बाल्टी में डाल के, आसानी से बाल्टी चली जाती है ना, टब वगैरह जा नहीं सकते, तो उसे उठा के ले जाके आप पीपल के नीचे उस पानी को डाल आइएगा। आपका पानी में प्रवाहित करना हो जाएगा ये काम। दोनों काम ही पेड़ के नीचे हैं, आप दोनों उपाय करें तो दोनों पेड़ के नीचे इस प्रकार से जाके लड्डू भी छोड़ाएँ और ये पानी भी डाल आएँ। आपके दोनों उपाय हो जाएंगे और बच्चों के लिए दोनों उपाय बहुत ही कारगर साबित होंगे। और अगर आप दोनों नहीं कर सकते तो एक उपाय भी कर सकते हैं। आप किसी भी पेड़ के नीचे इसको डाल के आएँ, पीपल हो, बरगद हो, कोई बेलपत्री हो, कुछ भी हो, चाहे विष्णु भगवान का वास हर पेड़ में है, हर पौधे में है विष्णु भगवान का वास। बच्चों के तुरंत गुरु स्ट्रोंग होंगे। अनंत चतुर्दशी का दिन अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है अविवाहित बच्चों की जन्म कुंडली से विवाह दोष दूर करने के लिए और गुरु को स्ट्रोंग करने के लिए। एक बात लास्ट में और याद करवाना चाहूँगी कि अगर आपके पास लड्डू की व्यवस्था ना हो तो आप गुड़ ले लेना, गुड़ का एक बड़ा सा पीस ले लेना, उसमें चारों तरफ ये चौदह लौंग आप गाड़ सकते हैं और उसी प्रकार से विष्णु भगवान को भोग लगा सकते हैं। यह सुनहरी मौका गंवाना नहीं है, उपाय करना ज़रूर है, लड्डू से या गुड़ से। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः जरूर लिखें, मनोकामना पूर्ण होगी। Thanks for watching.